चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र और हरियाणा विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। शनिवार को मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने दोनों राज्यों के विधानसभा चुनाव और देश भर की चौसठ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान किया है। उन्होंने बताया कि महाराष्ट्र और हरियाणा में 21 अक्टूबर को चुनाव होंगे। दोनों राज्यों के चुनावी नतीजे 24 अक्टूबर को जारी किए जाएंगे। दोनों राज्यों में एक ही चरण में चुनाव कराए जाएंगे। मुख्य चुनाव आयुक्त अरोड़ा ने बताया कि महाराष्ट्र में आठ दशमलव चौरानवे करोड़ जबकि हरियाणा में एक दशमलव अट्ठाईस करोड़ मतदाता हैं। उम्मीदवारों को अपने आपराधिक रिकॉर्ड की जानकारी देनी होगी। कोई भी कॉलम खाली रहा तो उम्मीदवार का नामांकन रद्द कर दिया जाएगा। सीईसी ने चुनाव प्रचार में प्लास्टिक का इस्तेमाल न करने की भी अपील की। मतगणना के दौरान पांच बूथों के वीवीपैट का मिलान किया जाएगा। चुनाव आयोग के मुताबिक 9 नवंबर को पूरा होगा महाराष्ट्र सरकार का मौजूदा कार्यकाल। महाराष्ट्र में दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों पर चुनाव होंगे। महाराष्ट्र में 8.9 करोड़ मतदाता वोट डालेंगे। चुनाव में 1.8 लाख ईवीएम मशीनें लगेंगी। साल 2014 में भाजपा 122 और शिवसेना तिरसठ सीटों पर जीती थी। वहीं कांग्रेस को बयालीस, एनसीपी को इकतालीस और अन्य को 20 सीटें मिली थी। दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों वाले महाराष्ट्र में कांग्रेस एनसीपी इस बार 125 125 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। 2014 के विधानसभा चुनाव के नतीजों पर नजर डालें तो बीजेपी ने सत्ताईस दशमलव आठ फीसदी वोट के साथ 122 सीटें जीती थी और शिवसेना ने उन्नीस दशमलव तीन फीसदी वोट के साथ तिरसठ सीटों पर जीत हासिल की थी, जबकि कांग्रेस ने अठारह फीसदी वोट के साथ बयालीस सीट, एनसीपी ने सत्रह दशमलव दो फीसदी वोट के साथ इकतालीस सीट पर जीत दर्ज की थी। बता दें कि साल 2014 में भाजपा 122 और शिवसेना तिरसठ सीटों पर जीती थी। वहीं कांग्रेस को बयालीस, एनसीपी को इकतालीस और अन्य को 20 सीटें मिली थी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.